तो इसके लिए देखिए मैंने ये दो कलर में भूल ले लिए हैं एक येलो कलर लिया है और एक गरीन कलर लिया है आप इसे पुरानी चुन्मी या साडी से भी बना सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं उसके लिए देखिए हम इसमें फंदे डाल लेंगे फंदे हम बिलकुल सिंपल करेके से डालेंगे यहां पर देखिए हम 24 फंदे डालेंगे इस तरह से एक नोट बनाएंगे ऐसे ऐसे नोट बनाया और इस धाके को ऐसे लपेटेंगे और इसे ऐसे निकाल देंगे देखें फिर से इसे लाई के उपर लपेटेंगे और ऐसे निकाल देंगे बिल्गुल सिंपल तरीके से मैं इसमें फंदे डालती हूँ आपको जिस तरीके से फंदे डालने आते हैं आप उसी तरीके से फंदे डालने यहां पर देखें मैं 24 फंदे डालोंगे यह पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सोला सत्रा अठारा झार उन्यार उक्स उन्यार प्राम सक्हड़ मैंत्या concerns लड क्कीष झामार यहूर कार 23 और यह 24 तो चलिए एक पर काउंट कर लेते हैं देखिए 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, 2, 12, 12, 12, 12, 12, 12, 22, 24 और देखिए यह आपर हमारा एक फंदा एक्स्ट्रा हुआ है तो देखिए इस डिजैन को हम फर्स्ट रो से ही डालना शुरू करेंगे दो फंदे हम उतार लेंगे इस तरह से इने हम बनाएंगे और इस फंदे को देखिए बनाएंगे ऐसे दो, तेन, च्यार, पांच, छे, देखिए सोरी मैं इसे छोटे धागे से बना गई बड़े दागे से बनाना है हम इसे इस वाले दागे से बनाएंगे हम इसे एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननीस, और ये बीस देखिए बीस फंदे बनाएं, दो फंदे आपर छोट देंगे दो फंदे इस साइड उतार लिए है और इस साइड हम दो फंदे छोड़ देंगे और बाफिसे इसे बलट जाएंगे इस फंदे को उतारेंगे ऐसे और बाकी ये उल्टी रो पूरी उल्टा-उल्टा बनाएंगे ऐसे पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो उल्टा उल्टा बनाते वे कंप्लेट करेंगे ऐसे लास्ट के दो फंदे छोड़ने तक हम बनाएंगे ऐसे देखे बनाया वापिस से प्लट जाएंगे दोफन दे हम अब की बार छोड़ेंगे ये एक और दो दोफन दे पिछली बार छोड़े दोफन दे अब की बार छोड़ें देखे अब यहापर दो तेन चार पाच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला दोफन दे ये अब की बार यहापर फिर से छोड़ देंगे और वापिस यही से प्लट जाएंगे देखे इस पंदे को उतारेंगे और पूरी रो उल्ट उल्टे कंप्लेट कर लेंगे ऐसे लास्ट के चार फंदे छोड़ने तक हम इसे बना लेंगे देखे दो दो चार वापिस यही से प्लट जाएंगे यहापर फिर से हम दो फंदे उतारेंगे ऐसे और बाग की पूरी रो उतार लेंगे लास्ट के चे फंदे छोड़ने तक बहुत ही आसान है फ्रैंसिस मैट को बनाना और बहुत ही जल्दी बन के तयार भी हो जाता है बहुत ही संदर्शा हमारा मैट दो दो चार देखे चार फंदे छोड़े थे हमने और वापिस यह से पलट जाएंगे नहीं हमने छे फंदे छोड़े दिये थे वापिस यह से पलट जाएंगे देखें फिर से हम यह दो फंदे छोड़ेंगे यहां पर यहां से बनाएंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ देखे दो दू चार दो छे दू आठ आठ फंदे आमने छोड़ें यहां पर इस तरह से और वापिस यह से पलट जाएंगे इस फंदे को उतारा और इस फंदे को ऐसे बना लेंगे देखें इस तरह से बनाने से आपको यह पता जाएंगे चलता रहेगा कि हमने ये फंदे छोड़े थे last के चार फंदे छोड़े तद हम ऐसे ही से बनाते जाएंगे ऐसे ये देखे हमने 22 CT28 आठ इस सैड चोड़े और आठ फंदे 22 CT28 तो चलिए लास्ट के चार फंदे रहने तक में इसे बना लेती हूँ देखिए यह 10 पंदे हमने इस साइड छोड़ दिये 2, 4, 6, 8, 10 10 यहाँ पर छोड़े और 10 पंदे 2, 4, 6, 8, 10 10 पंदे यहाँ पर छोड़ दिये अब हम यहाँ पर second color लगाएंगे दूसरी कली बनाने के लिए देखिए यही से हम second color लगा लेंगे इस तरह से ऐसे second color लगाएंगे इस तागे को देखिए साथ में बना लेंगे यहाँ से यहाँ से हम 4 पंदे बनाएंगे और वापिस यहीं से पलट जाएंगे देखिए इस पंदे को उतार लेंगे और यहाँ पर इस तरह से बनाएंगे इस चार पंदे बनाएं और यह दो पंदे हम ऐसे उतार लेंगे देखिए धागा पीछे की तरफ करेंगे और दो पंदे उतार लेंगे इस तरह से अब देखिए इन दो पंदे को हम yellow color से बना लेंगे और देखिए इस फंदे को इस दागे के साथ लेके बनाएंगे तो यहां पर हमारा गैप नहीं आएगा और अच्छी फंदे के साथ बनके आएगा और चार फंदे हम बनाएंगे यहांसे और इधर से भी हम दो फंदे ले लेंगे तो यहां पर गैपिंग के लिए देखे यहांसे हम एक फंदा उठाएंगे और दो फंदे एक साथ बना लेंगे इस धारे को देखे साथ में ले लेंगे यासे और दो फंदे इधर से बना लेंगे वापिस यही से पलट जाएंगे तो उल्टी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे उल्टी रो में हमें कुछ भी निकरना है उल्टा उल्टा बनाते हुए कम्प्लेट कर लेंगे यही से देखे पलट जाएंगे यह जो दो फंदे हैं इन फंदों को इस सलाई में उतार लेंगे देखे यह से ऐसे बनाएंगे हमें इस फंदों को इस दागे के साथ बना लेंगे इस तरह से देखे जो यह दागा है इसके साथ हमें से ऐसे उठाएंगे और बना लेंगे ऐसे देखे इस तरह से गन के आएगा और या से देखे गैपिंग के लिए हम या से खंदा उठाएंगे और यहां पर दो का एक बनाएंगे एक फंदा आप यह से ले लेंगे और वापिस यह से बलट जाएंगे इस तरह से बन के आएगा तो इस तरह से ही हम यहाँ पर इन सब इफंदों को बना लेंगे बनाने के बाद दिखाते हूं यह देखिए यहांसे हम दो दो फंद ऐसे बनाते हुए उल्टी रो हमें उल्टा-उल्टा कंप्लेट करनी हैं इस रो में हमें कुछ भी ने करना हैं देखिए धाबा पीछे करेंगे और ये दो फंदे जो हैं ये वाले फंदे इन फंदों को हम निडल्स में उतार लेंगे ऐसे देखिए इस तरह से हम बनेंगे इस फंदे को ऐसे एसे टाइट कर लेंगे इसको जब हम बनेंगे तो इस यलो धागे को साथ में ले लेंगे इस तरह से बनाएंगे इस तरह बनाने से देखिए इसमें अमारे यहां पर बीच में गैपिल महीं आएगे और बाक्की रो उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे यह पूरी रो उल्टा उल्टा बनाएंगे, उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है, देखिए अब गैपिंग के लिए यहाँ पर, इस तरह से यहाँ पर फंदा उठाएंगे हम, यह फंदा उठाएंगे, ऐसे, इस फंदे के साथ दो का एक बना देंगे, ऐसे, यह गैपिंग को भरने के लिए, ऐसे, और वापिस यहीं से पर लट जाएंगे, इस फंदे को उतारेंगे, ऐसे, इस रो को ऐसे ही बना लेंगे, पूरी रो उल्टा उल्टा बनानी है, ऐसे, हमें उल्टी साइड से फंदे, दो दो फंदे साथ में लेके चलना है, इस रो में हमें, पूरी रो ऐसे ही बनानी है, इसमें हमें कुछ भी निकरना है, ऐसे बना लेंगे, देखें, दाखा पीछे की तरफ खुरेंगे, ऐसे, और ये दो फंदे जो हैं, इन फंदों को ऐसे उतार लेंगे, ऐसे, ठीक है, और अब देखें, इन फंदों को हम बनाएंगे, ऐसे, और जो ये फंदा है, और ये दागा यलो, इसे साथ में बना लेंगे, ऐसे, इस तरह से, और बाकी पूरी रो, उटा-उटा बनाएंगे, और देखें, गैपिंग को बहने के लिए, हम यहां से एक फंदा उठाएंगे, और दो का एक बना देंगे, ऐसे, और इस फंदे को उतार लेंगे, इस तरह से देखें, यह हमारी यहां पर इस तरह से कले बनके आएगी, देखें, आइसे, आइसे, यह देखें, इस तरह से हमने इसे बना लिया है, यहां पर हमें दो दो फंदे उतार के, और इस साइड दो दो फंदे छोड़ेंगे, और पिर इन दो दो फंदो को लेते वे, हमारी ये half clear बनके तयार हो गई अब देखिए यहाँ पर हम green color लगाएंगे यहाँ पर देखिए इस तरह से देखिए आप इस green color को साथ में लेटते वेचलियेगा इस तरह से देखिए यह पूरी रो हम green color से बनाएंगे ऐसे और इस yellow फंदे को tight कर लेंगे पूरी रोग उल्टा-उल्टा बनाएंगे ग्रीन तुलर से भोत ही जल्दी बनके तैयार भी हो जाता है भोत आसान तरीके से मैंने इसे ये कली वाला भोत ही सुन दर्शा देखिए इस तरह से हमारा मैट बनके आएगा आप इसे बड़ा या छोटा आपनी मर्जी से बना सकते है ये रो हमने देखिए उतार ले अब हम इस रो को भी उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे इस संदे को उतारेंगे यहाँ पर देखिए हम दो का एक बनाएंगे ऐसे दो का एक बनाएंगे और शबी फंदे के इस रो भी हमें उल्टा उल्टा बना लेनी है इस संदे को उतारा धागा अपनी तरफ करेंगे पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे यह देखिए इस तरह से हम पूरी रो उल्टा उल्टा बनाएंगे उल्टा इस तरह से उल्टा वे रो भी हमेंगे यहां पर देखिए, हम दो का एक बनाएंगे, दो फंदे का एक बनाएंगे, पुरिश यलो धागे को आगे कर लेंगे ऐसे, लास्ट के दो फंदे हम छोड़ देंगे, यहां से हमें दो का एक करते हुए जाना है, और लास्ट में दो फंदे छोड़ने हैं, लास्ट के देखिए, दो फंदे छोड़ने और वापिस यही से पलट जाएंगे, इस फंदे को उतारा, पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे इस रो में हमें कुछ भी नहीं करना है पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे इस तरह से यह देखे यह पर हम देखे फिर से दो का एक बनाएंगे दो का एक बनाया यह देखे दो तेन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा शोला शत्रा अठारा यह अठारा फंदे बनाएंगे दो फंदे यहां से फिर से छोड़ देंगे और वापी सही से लट जाएंगे इस फंदे को उतारेंगे और यह पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे यह देखिए और इरो उल्टा उल्टा बनाएंगे यहां से देखिए फिर से हम दो का एक बनाएंगे दो का एक बनाया और पूरी रो उल्टा उल्टा बनाएंगे देखिए इसी तरह से बनाते हुए हम यहां पर छे फंदे गटाएंगे और इस साइड से हम दो दो फंदे करते हुए यहां पर तीन फंदे बचने तक हम फंदे गटाएंगे तो चलिए मैं आग आपको दिखाते हूं यह देखिए हमने यहां पर दो दो चार दो छे दो आठ दो दस दो बारा दो चोदा चोदा फंदे हमने यहां पर छोड़ दिये हैं तीन फंदे हमारे यहां पर यह बच गए हैं देखिए और यहां पर हमने कितने फंदे गटाएंगे एक दो तीन चार पांच चे साथ साथ फंदे आपर घटा दिये और अब हम वापिस यह से प्लट जाएंगे तिन फंदों को ऐसे बनाएंगे देखे अब देखे जैसे हमने फंदे घटाए थे वैसे हम फंदे बढ़ाएंगे शलाई के निचे से दागा घुमाया और इस तरह से हमने एक फंदा बढ़ा लिया और य अब देखे यही से प्लट जाएंगे इस फंदेगा उतारेंगे ऐसे अब देखे फिर से यहां पर एक फंद बढ़ाएंगे जैसे हमने फंदे घटाए थे वैसे हम एक एक फंदा बढ़ाते वे जाएंगे देखे यहां पर गैपिंग को बढ़ने के लिए हम यहां से एक फंदा उठाएंगे इस तरह से एक फंदा उठाया और दो का एक बना देगे और इस फंदे को बना लेंगे साथ में हमें दो-दो फंदे बनाते वे चलना है, इस फंदे को बनाएंगे, और बाकी सब इस फंदे बना लाएंगे, देखे, जैसे हमने यहाँ पर शाथ फंदे गटाए थे, वैसे ही हम यहाँ पर शाथ फंदे बढाएंगे, तो देखे, यहाँ पर फिर से हम एक फंदा ब उतार लेंगे, साथ में हम दो फंदे पिछे से बना लेंगे, ऐसे देखे, यहां पर देखे, एक फंदा उठाएंगे यहां से गैपिंग बरने के लिए इस तरह से दो का एक बनाएंगे, और इस फंदे को बना लेंगे, हर बार हमें दो दो फंदे यहां से लेते वे जाना है और इस साइडे के एक फंदा बढ़ाते वे जाना है, तो देखे इस रो में हमें कुछ भी नहीं करना है, पूरी रो ऐसे ही बना लेने हैं, ऐसे फिर से देखे एक फंदा बढ़ाएंगे, सलाई के निचे से धागा भूमाएंगे, तो यहाँ पर देखे, इन सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना लेंगे, ऐसे, यहाँ पर देखे, गैपिंग को बढ़ने के लिए हमें एक फंदा उठाएंगे, और दो फंदे ले लेने साथ में इस तरह से, फिर वापिस यहीं से पलटेंगे, ऐसे देखे, और इस पूरी रो को उल्टा उल्टा बना लेंगे, देखे, जैसे हमने यहाँ पर फंदे गटाए थे, यहाँ पर, उसी तरह से हम यहाँ पर फंदे बढ़ाते वे जाएंगे, और इन दो दो फंदों को साथ में बनाते वे चलेंगे, तो चलिए मैं यहां तक बनाने के बाद आपको दिखाते हूं यहां पर देखी हमने जैसे साथ फंदे छोडए थे वяти साथ- Όल यह ऐए यहां पर साथ- फंदे बड़ा लिये है इस तरह से यहां अपनी तरफ करेंगे, ऐसी, और शब इपन दे उल्टा-उल्टा बना लेंगे, ऐसे, यहाँ पर देखे, पूरी रो उल्टा-उल्टा बनाएंगे, अब देखे, यहाँ पर हम गरीन कलर लगा लेंगे, यहाँ पर देखे, गरीन कलर लगाएंगे, और यह पूरी रो यालो कलर लगाएंगे, यह जब पहली बार हमें यह गरीन कलर से बनाएंगे, अब की बार हम यहाँ पर यालो कलर से बनाएंगे, तो देखे, यहलो कलर लगाने के बाद, हम यह पूरी रो उल्टा उल्टा बनाएंगे, इस तरह से पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे, आसा, एक बार हम इस्थन देखो बनाएंगे, एक बार ऐसे ही बिना बुना उतार लेंगे, और यह रो भी हम उल्टा उल्टा बना लेंगे, देखिए हमारी यहाँ पर हाफ कली यह, हाफ यह, पूरी एक कली बनके कम्प्लीट हो गई है, और यह कली, इस तरह से देखिए, यहाँ पर हम इने अब सेकेंड कली शुरू कर दे है, यह दो रो हम ऐसे ही बना लेंगे, बिना घटाए, बिना बढ़ाए, ऐसे बनाएंगे, देखिए, ऐसे, देखिए, यह इस गरीन को टाइट कर लेंगे, इस तरह से, अब देखिए, जैसे हम दो दोफंदे छोड़ते वे गई थे, इस कली में, वैसे ही हम दोफंदे छोड़ देंगे, यह उतार लेंगे, ऐसे ही, बिना बुना उतारेंगे हम, और यही से, देखिए, इन सब इफंदों को बना लेंगे, मैं एक बार आपको फिर से बताती हूँ, यहाँ पर देखिए, हम दो दोफंदे छोड़ते वे जाएंगे, बिना बुने उतार लेंगे, ऐसे ही, और इस साइड हम दो दोफंदे छोड़ते वे जाएंगे, तो चलिए, बना लेते हैं, ऐसे, बीच में हमारे चार फंदे रहने तक हम इसे ऐसे ही बनाएंगे, दो फंदे इस साइड छोड़ेंगे, और दो फंदे यहाँ से उतार लेंगे, यहाँ से, ऐसे, देखिए दो फंदे छोड़ेंगे और वापीस नहीं से पलट करेंगे इस तरह से इस फंदे को उतारेंगे बाकी पूरी रोल्टा उल्टा गुंदेंगे देखिए फ्रेंस इस तरह से यहां पर हम दो दो फंदे छोड़ते वे जाएंगे इन फंदो को और यहां पर दो दो फंदे बिना बुने उतारते वे जाएंगे जैसे हमने इस कली में बनाई थे तो ऐसे ही बनाते बीच में हमारे यहां पर चार फंदे बच जाएंगे दस फंदे हमी साइड छोड़ेंगे दस फंदे साइड बीच में च्यार फंदे बचने के बाद हमें जैसे यह आपर बनाई थी इसकली को वैसे ही अब की बार यहां पर हम गरीन कलर से बनाएंगे तो चलिए इसे बना ले थी फ्रेंड्स बहुत ही आसान है इसे बनाना बहुत है बनाना इसी तरह से आप बनाएं इस मैट को यह मैंने देखिए ऐक कली बना लहीं है दूसरी ककणि मैंने मैंने शुरू की है तो एक दो ककली बनाने के बाद मैं आपको दिखाती हूं पूरा sou बनाने से देखिए बहुत ही बड़ी विडियो को like किया कीजिए, channel को subscribe कीजिए, अपने friends group में share किया कीजिए, साथ में जो bell icon है उसे press किया कीजिए, ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की notification सब से पहले आप तक फॉन स्केन, comment box में लिखके जुरूर बताईगा कि आपको मेरा प्यारा सा doormat कैसा लगा, आप देखिए इस तरह से बनाएंगे यह देखिए जैसे मैंने ये कली बनाई हाफ कली ये और हाफ ये एक कली बनके आई आप देखिए हमने ये कली यहाँ पर गरीन कलर से बनाई थी यहाँ पर हमने येलो कलर से बनाई फिर ये वाली गरीन कलर से बनाई आप जो ये है बीच यह हम yellow color से बनाएंगे ऐसी एक बार हमें फंदे बढ़ाने हैं और एक बार फंदे घटाने हैं तो जैसे पहले हम फंदे घटाएंगे यहां पर और फिर फंदे बढ़ाएंगे इसी तर ऐसे देखे जैसे हमने इस कली को complete किया ऐसे ही हम इस पूरे mat को complete करेंगे यह देखे मैं यहां पर फंदे घटाएंगे यहां पर हम साथ फंदे घटाएंगे पर फिर हम वापिस जब हम फंदे बढ़ाएंगे तो हम इन फंदों को साथ में लेके चलेंगे और जब हम फंदे घटाएंगे तो हम इन फंदों को दो दो करके फंदेया पर छोड़ते वे जाएंगे तो इसी तरह से हम इस पूरे मैट को कंप्लेट करेंगे देखिए फ्रें कर दो कर दो कि अचलसी!